जय हिंद दोस्तों, मैं हूं अनूप और आप सब लोग देख रहे हैं ग्लोबल कॉन्फ्लिक्ट। दोस्तों, हाल ही में कुछ रिपोर्टों में बताया जा रहा है कि रशिया के तरफ से इंडियन पायलटों को Mi-171A2 हेलीकॉप्टरों के ऑपरेशन के लिए ट्रेनिंग दिया गया। तो दोस्तों, इसके साथ अब सवाल यह उठने लगा है कि रशिया अगर इंडियन पायलटों को ट्रेनिंग दे रहा है तो क्या इंडिया द्वारा रशिया से Mi-171A2 जैसे हेलीकॉप्टरों को परचेस किया जा रहा है। और आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को इस ट्रेनिंग प्रोग्राम के बारे में बताऊंगा और साथ में यह भी बताऊंगा क्या इंडिया द्वारा ऐसा कोई हेलीकॉप्टर को परचेस किया गया है या इंडिया ऐसा कोई हेलीकॉप्टर को परचेस करने के लिए सोच विचार रख रहा है। तो डिटेल में जानने के लिए वीडियो के आखिर तक बने रहिए और चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर कीजिए। तो दोस्तों, 23 मार्च 2021 मतलब मंगलवार के एक रिपोर्ट के मुताबिक Russian helicopter के अंतर्गत आने वाले Ulan-Ude aviation training centre के द्वारा इंडियन पायलटों को हाल ही में Mi-171A2 हेलीकॉप्टरों के मेंटेनेंस और ऑपरेशन को लेके ट्रेनिंग प्रोवाइड किया गया है। इवन दोस्तों, रिपोर्ट में यह भी बताया गया है कि पिछले साल के अंत में ही इन हेलीकॉप्टरों के एक्सपोर्ट को लेके सर्टिफिकेशन और वैलिडेटिंग भी कंप्लीट हो गया था। कंपनी द्वारा यह भी जानकारी दिया गया है कि भारत के लिए बनाए जाने वाले पहले helicopter के ऊपर काम भी कंपनी की तरफ से शुरू कर दिया गया है। दोस्तों, यहाँ पे जो Mi-171A2 हेलीकॉप्टरों को लेके कहा जा रहा है, ये असल में Mi-17 के डिजाइन के बेस पे ही बनाया हुआ एक टैक्टिकल operation helicopter है, जिनमें VK-2500PS-03 इंजनों का इस्तेमाल किया गया है। ये नया इंजन digital control system और auxiliary power unit से लैस है, जो इन हेलीकॉप्टरों की खासियत को Mi-17 से भी मजबूत बनाता है। इवन दोस्तों, रिपोर्ट में यह भी जानकारी दिया गया है कि रशियन कंपनी के तरफ से इन हेलीकॉप्टरों के delivery Sky One Airways Limited नामक एक कंपनी को किया जाएगा। इवन जो ट्रेनिंग दिया जा रहा है उस ट्रेनिंग कंप्लीट होने के बाद हर एक पायलट को एक पासिंग सर्टिफिकेट भी प्रोवाइड किया जाएगा। इवन दोस्तों, इस ट्रेनिंग के अलावा जो ट्रेनी रशिया में फिलहाल ट्रेनिंग ले रहे थे उन्हें इंडिया के director general of civil aviation के तरफ से भी ऑलरेडी जांचा जा चुका है और फर्दर इस सर्टिफिकेट के बाद Civil Aviation की तरफ से फिर जांचा जा सकता है। दोस्तों, रशियन कंपनी के तरफ से यह भी जानकारी दिया गया है कि इस ट्रेनिंग प्रोग्राम के दरमियान हर एक ट्रेनी पायलटों को एयरक्राफ्ट के स्पेशल इक्विपमेंटों के ऊपर खास करके अटेंशन दिया गया है, जबकि इसके अलावा cockpit system, avionics और अन्य डिटेल को लेके काफी ज्यादा जानकारी प्रोवाइड किया गया है, जबकि इसके अलावा भी aerodynamics और helicopter के अलग अलग इक्विपमेंटों के ऊपर भी बारीक जानकारी दिया गया है। इन पायलटों को cockpit के अंदर हेलीकॉप्टरों को operate करने के अलावा helicopter के मेंटेनेंस रिलेटेड भी ट्रेनिंग प्रोवाइड किया गया है। तो दोस्तों, इस रिपोर्ट से एटलीस्ट ये साफ हो चुका है कि रशिया के द्वारा बनाया हुआ ये medium lift helicopter Indian air force के लिए नहीं बल्कि Civil Aviation के लिए खरीदा जा रहा है और रशिया इसे private Civil Aviation company को प्रोवाइड करेगा। जबकि इसके अलावा इन डीलों को लेकर ऑलरेडी और भी दो जानकारी दिया जा चुका है, जिनमें एक जानकारी तो डायरेक्टली डील को लेके है, जबकि दूसरा जानकारी helicopter के सर्टिफिकेशन और वैलिडेटिंग को लेके है। 2019 के एक रिपोर्ट के मुताबिक रशिया द्वारा भारत के अलावा कोलंबो से भी हेलीकॉप्टरों के एक्सपोर्ट को लेके सर्टिफिकेशन मिल चुका है।
भारत के तरफ़ से department of civil aviation इन हेलीकॉप्टरों के जाँच करके certification provide किया है, जबकि कोलंबो के द्वारा कोलंबो के ऑथोराइज ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा ये certification provide किया गया था। दोस्तों, इस certification के लिए इंडिया के department of civil aviation की तरफ़ से हेलीकॉप्टरों के जाँच पड़ताल किया गया और अपने रिक्वायरमेंट के बेस पे helicopter के परफॉर्मेंस को भी जांचा गया। इवन दोस्तों 2019 के रिपोर्ट में यह भी बताया गया है कि certification से पहले रशिया की तरफ़ से helicopter के इंजन में मॉडिफिकेशन किया गया है, जहां पे पहले VK-2500 engine का इस्तेमाल किया जा रहा था, वहीं पे भारत के लिए इसमें VK-2500PS-03 turbofan इंजनों का इस्तेमाल किया जाएगा। दोस्तों, इन इंजनों के बारे में मैं आप लोग पहले ही बता चुका हूँ, जबकि नया जो अपग्रेडेशन है उसमें इंजनों में खाली digital control system को ही बेहतरीन किया गया है, जबकि इंडिया के अलावा रशिया इन हेलीकॉप्टरों को civil aviation market में उतारने के लिए China, South Korea, Brazil, Mexico, Peru जैसे अन्य कई देशों से certification का अपेक्षा कर रहा है। इन हेलीकॉप्टरों के बेस वर्जन मतलब एम आई एट या एम आई सेवनटीन को अगर देखा जाए तो उससे करीबन 80 अपग्रेड करके इन हेलीकॉप्टरों का निर्माण किया गया है, जबकि अपग्रेडेशन के बाद हेलीकॉप्टरों के रफ्तार और हेलीकॉप्टरों के पेलोड क्षमता में भी काफी परिवर्तन आया है और नया जानकारी के मुताबिक एम आई सेवनटीन हेलीकॉप्टरों की तुलना में इसके रफ्तार करीबन 10 प्रतिशत अधिक है, जबकि इसके पेलोड क्षमता करीबन 25 प्रतिशत अधिक किया गया है। दोस्तों, दूसरा जो रिपोर्ट के बारे में मैं आप लोगों को थोड़ी देर पहले बताया, उनमें helicopter के डील के बारे में जिक्र किया गया है। दुबई 2017 एयर शो के बाद रशिया की तरफ से इस रिपोर्ट को पब्लिश करते हुए पहला export contract के बारे में बताया गया था। उस समय के रिपोर्ट के मुताबिक रशिया द्वारा इंडिया के वेक्टर ग्रुप से ऐसे हेलीकॉप्टरों को सप्लाई करने का कॉन्ट्रैक्ट हासिल किया गया है, जबकि उस रिपोर्ट में यह भी बताया गया था कि कंपनी द्वारा 2018 में हेलीकॉप्टरों को सप्लाई करना है, जबकि पहले बैच के helicopter supply करने के बाद संभावित ऐसे और एक एडिशनल helicopter का ऑर्डर भी कंपनी की तरफ से प्लेस किया जा सकता है। दोस्तों, 2017 के जिस रिपोर्ट के बारे में यहाँ पे जिक्र किया गया है, तब तक इंडिया द्वारा या इंडिया के Civil Aviation authority के द्वारा रशिया को हेलीकॉप्टरों के certification और validation नहीं दिया गया था। तो संभावित 2017 का ये जो रिपोर्ट है ये खाली helicopter के सप्लाई को लेके है और संभावित ये Civil Aviation में इस्तेमाल के लिए कंपनी द्वारा नहीं खरीदा जा रहा था। दोस्तों, अब चलिए जानते हैं इन हेलीकॉप्टरों के खासियत के बारे में। रशिया द्वारा बनाया हुआ ये एक medium weight category के helicopter है, जिसे operate करने के लिए तीन क्रू मेंबर का जरूरत पड़ता है, जिनमें दो पायलट और एक इंजीनियर होते हैं। जबकि helicopter के अगर कैपेसिटी को देखा जाए तो ये टोटल 24 पैसेंजर को कैरी कर सकता है, जबकि इसे अगर एयर एम्बुलेंस के रूप में इस्तेमाल किया जाए तो ये 12 स्ट्रेचरों को एकोमोडेट कर सकता है। कार्गो कैरिंग के हिसाब से अगर इन हेलीकॉप्टरों का इस्तेमाल किया जाता है तो इंटरनली ये 4000 किलोग्राम के कार्गो को कैरी कर सकता है, जबकि एक्सटर्नली अगर इससे कार्गो कैरी किया जाता है तो ये करीबन 5000 किलोग्राम के कार्गो को आसानी से लिफ्ट कर सकेगा। helicopter के आकार को देखें तो इसका लंबाई करीबन 18.46 मीटर मतलब 60 फीट 7 इंच है, जबकि इसका हाइट 5.65 मीटर मतलब करीबन 18 फीट 6 इंच है। helicopter के एम्प्टी वेट करीबन 7489 किलोग्राम और ग्रॉस वेट करीबन 11,100 किलोग्राम है। helicopter के मैक्सिमम टेक ऑफ़ वेट करीबन 13,000 किलोग्राम नॉर्मल में है, जबकि अगर एक्सटर्नली इसमें कुछ कैरी किया जाता है तो इसका maximum take off weight 13,500 kilogram है। helicopter में टोटल दो इंजन का इस्तेमाल किया गया है और ये दो इंजन है Klimov V K two five double zero P S zero three turboshaft engine, जिसमें से हर एक इंजन नॉर्मली 1800 किलोवाट मतलब करीब करीब 2400 एचपी के पावर जनरेट कर सकता है, जबकि अगर एक्सट्रीम कंडीशन में इसका इस्तेमाल किया जाए तो ये मैक्सिमम 2000 किलोवाट मतलब करीबन 2700 एचपी के पावर जनरेट कर सकता है। helicopter का जो मेन रोटेटर है उसका टोटल डायमीटर 21.25 मीटर है मतलब करीबन 69 फीट 9 इंच है, जबकि इसका मेन रोटेटर के एरिया 354.7 मीटर स्क्वायर है। helicopter के अगर परफॉर्मेंस को देखें तो इसका मैक्सिमम स्पीड 280 किलोमीटर पर आवर, जबकि इसका क्रूजर स्पीड 260 किलोमीटर पर आवर है। helicopter के मैक्सिमम रेंज 800 किलोमीटर और सर्विस सीलिंग मतलब समुद्र के सतह से अधिकतम ऊंचाई में जाने का क्षमता करीबन 6000 मीटर है। इसके अलावा नॉर्मली ये helicopter करीबन 4000 मीटर के ऑल्टीट्यूड में ही operate करता है, जबकि इसकी क्लाइंब रेट को अगर देखा जाए तो ये करीबन 8 मीटर पर सेकंड के रफ्तार से ऑल्टीट्यूड गेन कर सकता है। इवन दोस्तों रशिया द्वारा इन हेलीकॉप्टरों को खाली Civil Aviation या सिविल इस्तेमाल के लिए नहीं बनाया गया है, बल्कि इसका इस्तेमाल एम आई सेवनटीन जैसे मिलिट्री रोल में भी किया जा सकता है। इन हेलीकॉप्टरों में हथियार लगाने का भी ऑप्शन है, जिनमें कुछ खबरों में दावा किया जाता है कि इसमें एक्सटर्नली छह हार्ड पॉइंटों को जोड़ा जा सकता है जो अलग अलग तरीके के हथियारों को कैरी कर सकेगा। इवन हथियारों को लेकर यह भी कहा जाता है कि एक्सटर्नल इन छह हार्ड पॉइंटों में करीबन 1500 किलोग्राम के हथियारों को लगाया जा सकता है, जिसमें बॉम्ब्स, रॉकेट और गन पोर्ट शामिल है। फिलहाल फाइनल रिपोर्ट के मुताबिक हम ये कह सकते हैं कि इंडियन एयरफोर्स या इंडियन आर्मी जैसे किसी भी आर्म फोर्सेस से रिलेटेड संस्था द्वारा इस तरीके के हेलीकॉप्टरों को फिलहाल परचेस करने की तरफ कोई सोच विचार नहीं रखा गया है, जबकि Civil Aviation की तरफ से हेलीकॉप्टरों को वैलिडेट करने के बाद संभावित कुछ Civil Aviation रिलेटेड कंपनियों के द्वारा ऐसे और कुछ हेलीकॉप्टरों को परचेस किया जाए। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बना हुआ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आप मेरा वीडियो देख पाए सबसे पहले। जय हिंद।